जहां इर्फान खान को लेकर तरह तरह के कयास लगाय जा रहे थे वहीं अब खुद इर्फान खान ने अपने बिमारी को लेकर एक बड़ा खुलासा कर दिया है इर्फान खान ने बता दिया है कि वो किस बिमारी से पीडित है आपको बता दें कि इर्फान खान को निउरो एंडोक्राइन ट्यूमर हो गया है ये एक तरीके का कैंसर है इसका इलाज संभव है वहीं ये जानकारी भी दे दे कि इलाज के लिए इर्फान खान अमेरिका शिफ की है कि हर कोई उनके लिए दुआ करता रहे ऐसे में हम भी यही आशा करते हैं कि इर्फान खान जल्दी से भारत लोते और बॉलिवुड में फिर से काम शुरू करते जानकारी देते चलें कि इर्फान खान की फिल्म ब्लाक मेल गत 6 अप्रेल को रिलीज होने जा रही है फिल्कुर्ट नूस्टिस्क